नमस्कार दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो का संदर्भ समझाऊं और अपना परिचय दूं, उससे पहले मैं आपको एक खुशखबरी देना चाहूँगा। तो खुशखबरी यह है, यहाँ पे आप देखिए, नौसेना में पहली बार शामिल हुई 341 महिलाएँ। मैं इसको एक्सप्लेन करता हूँ। नौसेना प्रमुख ने कहा कि नौसेना में करीब 3000 अग्निवीर पहुँचे हैं, जिनमें से 341 महिलाएँ हैं। काफ़ी प्राउड मोमेंट है, आगे सुनिए। उन्होंने कहा कि पहली बार हम महिला नाविकों को नौसेना में शामिल कर रहे हैं, यह भी ग्रेटफुल है। उन्होंने यह भी कहा, आगे सुनिए कि उन्होंने यह भी कहा कि अब नौसेना के सभी ब्रांच में सभी के लिए खुली रहेगी, मतलब महिलाएँ भी अब सभी ब्रांच में होंगी नौसेना के। आगे उन्होंने यह भी बताया कि इसके अलावा हम 2023 में सभी शाखाओं में जो है महिला अधिकारियों को शामिल करने पर विचार कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो है आपको एक साथ बल्क में खुशखबरियाँ मिलती हैं महिलाओं के लिए, हमारी इंडियंस वोमेन्स के लिए जो है नए नए जो है उनके जो है डेवलपमेंट के और उनके जो है एम्पावरमेंट के जो है रास्ते खुल रहे हैं। तो इसके लिए मैं आप सभी को बधाई देना चाहूँगा। अब आगे इस वीडियो के संदर्भ पे चलते हैं कि इस वीडियो के माध्यम से आपको क्या कुछ सीखने को मिलेगा और क्या चीज़ें यहाँ से निकल के आएंगी जो आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हेल्प करेगा। तो हम इसके हेडलाइन के साथ शुरू करते हैं। दोस्तों, उससे पहले मैं बता दूं, मेरा नाम है सुभाष वर्मा और आप मुझे कोई भी सोशल मीडिया, इंस्टाग्राम हो, फेसबुक नहीं मैं चलाता, ट्विटर हो और यूट्यूब हो, कहीं पे भी आप मुझे user name J H underscore Subhash Verma के नाम से आप मुझे सर्च करके अपने जो है पर्सनल क्वेरीज मेरे साथ साझा कर सकते हैं। अब आइए इसका हेडलाइन शुरू करते हैं। दो हज़ार सैंतालीस तक आत्मनिर्भर बनेगी नौसेना, यह एडमिरल का स्टेटमेंट है। तो सबसे पहले हम इस आत्मनिर्भर शब्द को पकड़ते हैं, इसका मतलब क्या है। दोस्तों, इसका मतलब सिंपल है कि दो हज़ार सैंतालीस तक हमारी नौसेना इस लायक बन जाएगी कि उनके जो सुरक्षा समाधान के चीज़ें हैं वह भारत में ही निर्मित होंगी। इसका मतलब आत्मनिर्भर का मतलब मोटा मोटी यही डिफिनेशन था। अब यहाँ पे इस शब्द को, इस सेंटेंस को एडमिरल ने कहा है, तो वर्तमान में हमारे नौसेना के जो एडमिरल है वह कौन है? तो वह है नौसेना प्रमुख की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहीं पे यही है। और नौसेना प्रमुख जो अभी वर्तमान में है वह है एडमिरल आर हरि कुमार। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ आर हरि कुमार। एक्चुअली क्या है कि रिसोर्सेज के अभाव में और मेरी जो खुद की जो फ्यूचर है उसको सिक्योर करने की लगन में जो है मैं आपके समक्ष निरंतर वीडियो नहीं ले पाता हूँ और नहीं मैं अच्छे से चीज़ों को प्रेजेंट कर पाता हूँ रिसोर्सेज के अभाव में। लेकिन आपको मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपको हर चीज़ मैं समझा दूँ, आप मेरे शब्दों पे फोकस रहिएगा कि मैं क्या-क्या बोल रहा हूँ। अब इतनी चीज़ें आप जान गए, आत्मनिर्भर समझ गए, एडमिरल कौन है समझ गए, आर हरि कुमार है, ठीक है। अब आइए इसके कुछ हेडलाइंस बताता हूँ, उसके संदर्भ में आपको चीज़ें सिखाऊंगा। तो यहाँ पे हेडलाइन है, 2023 में नौसेना की हर शाखाओं में होगी महिलाएं, अभी मैंने डिस्कस कर लिया। आगे है, आज विशाखापत्तनम में नौसेना का जो है अभियानगत प्रदर्शन देखेंगी राष्ट्रपति, इसको मैं समझाऊंगा लेटर, पहले आप हेडलाइन पढ़ लीजिए। पहली बार नई दिल्ली के बाहर हो रहा है मुख्य कार्यक्रम। और नेक्स्ट है नौसेना के जहाज, पनडुब्बियां, विमान और ज-, जो जवान है करेंगे शक्ति प्रदर्शन। शक्ति प्रदर्शन संबंधित चीज़ें मैं आपको बताऊंगा आगे। अब यहाँ पे दो तीन चीज़ निकल के आती है जो मैं आपको बता देता हूँ। पहली बात की जो पहली बार है या जो मुख्य कार्यक्रम है नई दिल्ली से बाहर हो रही है, कहाँ पे हो रही है? तो विशाखापत्तनम में। विशाखापत्तनम में कहाँ हो रहा है? तो विशाखापत्तनम में आपका हो रहा है रामकृष्ण बीच पर, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है। आप चीज़ें लिखते जाइए, क्योंकि I hope कि वीडियो क्वालिटी में जो यह कंटेंट है उतना अच्छे से नहीं दिख रहा होगा, तो जो मैं बोल रहा हूँ आप लिखते जाइए कि इस बार जो है नई दिल्ली में नहीं हो रहा है मुख्य कार्यक्रम कार्यक्रम इस बार जो मुख्य कार्यक्रम है वह विशाखापत्तनम के रामकृष्ण बीच पे हो रही है। और इसके जो विशिष्ट अतिथि है वह हमारी जो वर्तमान राष्ट्रपति है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है, श्री द्रौ-, श्रीमती द्रौपदी मुर्मू, वह है हमारे भारत, हमारे झारखंड, भारत के भी, हमारे झारखंड उड़ीसा की गर्व, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आपको यहाँ से निकल के आती है जो आपको ध्यान में रखना है, लिख लेना है। अब इसी पेपर कट में एक और काम की चीज़ थी जो आपके एग्जामिनेशन में आ सकती है, वह था प्रीडेटर ड्रोन। यह आपका जो है स्टैटिक, सॉरी करंट अफेयर वाले जीके में सेक्शन से में पूछा जा सकता है कि प्रीडेटर ड्रोन क्या है और इससे संबंधित क्या क्या चीज़ें पूछा जा सकती है, वह मैं आपको बताता हूँ। उससे पहले बता दूँ इसके संदर्भ में कुछ जानकारियाँ। तो इसके संदर्भ में जो जानकारी है वह यह है कि दोस्तों इसका पूरा नाम जो है एम क्यू नाइन प्रीडेटर सशस्त्र ड्रोन है और यह अमेरिका से इंपोर्ट करने की बात चल रही है, मतलब अमेरिका से खरीदे जाने की जो है, खरीदे जाने के लिए प्रस्तावित है और उससे जो है प्रक्रिया यह ऑन गोइंग प्रक्रिया, एडमिरल नहीं कहा, ठीक है। और ये तीस मंगाया जा रहा है। तो कुछ चीज़ आप याद रखिए, पहला कि यह जो है यूएसए अमेरिका से मंगाया जा रहा है, ठीक है, तीस के संख्या में मंगाया जा रहा है। और यह क्यों मंगाया जा रहा है सो भी बताता हूँ। इसका नाम तो आपको याद ही रखना है, प्रीडेटर, आप कम से कम याद रखिएगा प्रीडेटर ड्रोन, अदरवाइज इसका पूरा नाम है एम क्यू नाइन प्रीडेटर सशस्त्र ड्रोन, जो कि तीस के संख्या में मंगाया जा रहा है, ठीक है। और क्या है, इसको क्यों मंगाया जा रहा है? तो दोस्तों चीन से जो लगी सीमा है उसकी सुरक्षा जो है सुनिश्चित करनी है, उसको मजबूत करना है और पूरा हिंद महासागर के भी जो है, जो है निगरानी जो है हमें निगरानी व्यवस्था को मजबूत करना है, इसलिए इसको जो है अमेरिका से खरीदे जाने की बात चल रही है। तो इतनी चीज़ें जो थी इस वीडियो के माध्यम से आपको current affair point of view से इन्फॉर्मेटिव थी, जो कि बताया गया। अब जो, अब जो कि क्या है, आज रविवार है और आज चार दिसंबर दो हज़ार बाईस भी है, ठीक है। हमारा यह दो हज़ार बाईस खत्म हो रहा है, वह अलग मुद्दा है, लेकिन आज चार दिसंबर दो हज़ार बाईस है और आज के दिन मनाया जाता है Indian Navy Day, भारतीय नौसेना दिवस। अब आज चूँकि आज चार दिसंबर है और प्रत्येक वर्ष चार दिसंबर को ही भारतीय नौसेना दिवस मनाया जाता है, तो इसके संदर्भ में कुछ हम जानकारियाँ देख लेते हैं जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताने का कोशिश करता हूँ कि एक्चुअली में चार दिसंबर को ही Indian Navy Day यानी कि भारतीय नौसेना दिवस क्यों मनाया जाता है। तो दोस्तों इसके पीछे हिस्ट्री यह है कि 4 दिसंबर 1971 के जो है, 4 दिसंबर ये हो गया, और 4 दिसंबर 1971 में पीछे जाइए, 4 दिसंबर 1971 के समय जो है भारत पाक युद्ध हो रहा था, बांग्लादेश उसी वक्त अलग हुआ था, आपको मालूम होगा। तो 4 दिसंबर 1971 के भारत पाकिस्तान के जो युद्ध था उसमें भारतीय नौसेना की नौसेना ने जीत हासिल किया था और उसी जीत के जश्न में एवं भारतीय नौसेना की जो आ, मतलब शक्ति थी और बहादुरी थी उसको याद करते हुए मनाया जाता है, ठीक है। इतना आपको ध्यान में रखना। अगर इसको मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँ, मैं आपको और समझाने की कोशिश करूँ, हालांकि आप शायद ना समझ पाए हो, तो मैं आपको बताता हूँ कि जब 1971 का युद्ध चल रहा था तो एक्चुअली 3 दिसंबर को जो है भारत के एयरबेस, एयर स्पेस और सीमा क्षेत्र जो भारतीय है उस पर पाकिस्तानी सेना द्वारा जो हमला कर दिया गया था और जो युद्ध का जो शुरुआत है, एक्चुअल शुरुआत था, उसी हमले के बाद स्टार्ट हुआ था 1971 का जो युद्ध था। और इसी की जवाबी कार्रवाई करते हुए जो हमारे जो आ, मतलब भारतीय सेना है उन्होंने ऑपरेशन त्रिशूल ट्राइडेंट चलाया था। इसको आप लिख लें, ऑपरेशन त्रिशूल ट्राइडेंट, ठीक है। इसका जो मतलब यह जो जवाबी कार्रवाई करते हुए यह ऑपरेशन चलाया गया था और इसके तहत जो है 4 दिसंबर को पाकिस्तान के कराची नौसैनिक अड्डे को जो है तहस नहस कर दिया गया था। और इसी जीत के एवज में जो है हर वर्ष जो है 4 दिसंबर को जो है भारतीय नौ नौसेना दिवस मनाया जाता है, ठीक है, Indian Navy Day मनाया जाता है। अब चूंकि ये बार बार Indian Navy Day आ रहा है, Indian Navy Day बार बार आ रहा है, तो इसके संदर्भ में जो है शॉर्ट में कुछ चीज़ें जान लेते हैं जो I hope कि एग्जामिनेशन में आ जाए, otherwise history point of view से आप याद रखिए कि एक्चुअल में जो है भारतीय नौसेना जो है ना, यह भारतीय सेना का एक समुद्री हिस्सा है, ठीक है, जिसे 1612 में सबसे पहले स्थापित किया गया था। 1612 में सबसे पहले इसको स्थापित किया गया था, इसको याद रखें, हो सकता है एग्जामिनेशन में आ जाए। और किसके द्वारा किया गया था, तो ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा किया गया था। क्यों किया गया था, तो उनके जो जहाज़ थे उनके सुरक्षा पर्पज से जो है समुद्री सेना के तौर पे गठन मतलब गठन किया गया था, इसका गठित किया गया था, ठीक है। तो इतना ध्यान में रखें। अब इसमें क्या क्या आमूलचूल बदलाव हैं, तो बाद में इसे रॉयल Indian Navy नाम दे दिया गया, रॉयल Indian Navy बाद में इसको नाम दे दिया गया। और फिर जब स्वतंत्रता हुई, जब हम इंडिपेंडेंस प्राप्त किए, जब हम इंडिपेंडेंट हो गए, तो 1950 में, यहाँ पे फिर मैं नोट कराता हूँ कि 1950 में जो इसका फिर से नाम बदला गया और इसको फिर से गठित भी किया गया और इसका नाम बदल के भारतीय नौसेना कर दिया गया, तब से भारतीय नौसेना ही है। तो यह कुछ जानकारियाँ थी जो मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको देना चाहता था और I think कि मैं सफल हुआ यह जानकारी देने में। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट सेक्शन में कुछ मैंने शायद कुछ ज़्यादा मतलब कोई जानकारी गलत दे दी हो, I hope ऐसा तो मुझे लगता नहीं है, या कुछ आप, आप और भी जानकारियाँ जानते हैं इससे संबंधित इसके संदर्भ में, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। और अदरवाइज़ अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट तो करना ही है।
चैनल को आप सब्सक्राइब तो करेंगे ही, अगर इसी प्रकार के वीडियोस देखना या J P S C जैसे प्रिपरेशन में अगर आप लगे हैं और अगर आपने मेरा हमारा ऐप डाउनलोड कर लिया S4G Study4Goals, तो तमाम जो जानकारियाँ आने वाली वीडियोज़ हैं उनसे जुड़े रहने के लिए तो आपको चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ही है। लेकिन सबसे मेन मुद्दा है कि अगर आपको यह वीडियो पसंद है तो शेयर ज़रूर करिएगा। अगर आप डायरेक्टली किसी को नहीं भेज सकते तो अपना व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम इत्यादि प्लेटफॉर्म पे स्टेटस लगा सकते हैं, ट्विटर पे साझा कर सकते हैं। अंततः मैं यही कहूँगा कि वीडियो में यहाँ तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। जोहार झारखंड, जय हिंद, जय भारत।